Hello kids, how are you? So let us start our chapter. So the chapter name is, you already know, the United Nation. So reason क्या है इस चैप्टर के दूसरे पार्ट लेके आने का या uh, दोबारा से इसको करवाने का रीज़न ये है कि कुछ बच्चों ने बोला कि उन्हें इंग्लिश में पूरा जो वीडियो है पूरा वीडियो इंग्लिश में हो रहा है तो उन्हें पूरा वीडियो इंग्लिश में समझ नहीं आ रहा है, तो इसलिए ज़्यादा क्लैरिटी के लिए थोड़ा बाइलिंगुअल रखते हैं। तो इसलिए मैंने ये दूसरी वीडियो बनाई है जिसमें कि आपको अच्छे से समझाया जा सकता है कि यूनाइटेड नेशन क्या है, यूनाइटेड नेशन किस बारे में है। So basically United Nation is an organization that help to maintain peace in the world. दुनिया भर में शांति बनाए रखने का काम है इसका। यूनाइटेड नेशन का काम क्या है? To maintain the peace of world. Next, the formation of United Nation. कैसे हुआ फॉर्मेशन ऑफ यूनाइटेड नेशन? तो ये जो आपको पता होगा कि वर्ल्ड वॉर हुए हैं, दो बार वर्ल्ड वॉर हुए हैं, है ना। तो जब सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो जो दुनिया भर के जो लोग थे उन्होंने मिल के सोचा कि अब दोबारा से ऐसी कोई लड़ाई नहीं होनी चाहिए, दोबारा से कभी ऐसी लड़ाई नहीं होनी चाहिए। तो क्या हुआ, उस टाइम पे 51 कंट्रीज़ थी, वो मिली आपस में और उन्होंने मिल के सैन फ्रांसिस्को यूएसए में एक पैक्ट बनाया कि हम सब लोग मिलके भाई लड़ाई लड़ाई नहीं करेंगे, पूरी दुनिया में शांति बना के रखेंगे। तो वहाँ से ये ऑर्गेनाइजेशन बनी जिसका नाम है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। ये जो चीज़ें हुई थी ये ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को हुई थी, इसलिए मतलब जो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है वो ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को बनी थी। तो that is why United Nation Day कब होता है? It is on twenty fourth October. आपका जैसे बर्थडे होता है ना, तो यूनाइटेड नेशन का बर्थडे यही है, ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर, राइट। अब जो इसका हेड क्वार्टर है यूनाइटेड नेशन का, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो हेड क्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है। वो कहाँ पर है? वो न्यूयॉर्क में है। इसके जो चीफ होते हैं, जैसे कि हमारे यहाँ जो चीफ ऑफ, जैसे कि दिल्ली का चीफ मिनिस्टर, दिल्ली के जो हेड होते हैं उसको हम चीफ मिनिस्टर बोलते हैं ना, तो ऐसे देश का जो हेड होता है हम प्रेसिडेंट बोलते हैं, है ना। तो इसका हेड जो होता है उसको क्या बोलते हैं? तो इसका जो हेड होता है उसको हम सेक्रेटरी जनरल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सेक्रेटरी जनरल। इसके हेड को हम सेक्रेटरी जनरल बोलते हैं। Okay, next, objectives of United Nation, जो इसको हम यूएन बोलेंगे अब से, यूएन, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स क्या है यूनाइटेड नेशन के, यूएन के ऑब्जेक्टिव क्या क्या है? तो पहला ऑब्जेक्टिव तो है to promote the peace in the world, दुनिया में शांति फैलाना इसका काम है। दूसरा जो इसका मुद्दा है वो है दुनिया भर में कोऑपरेशन करवाना, नेशन जो है, कंट्रीज़ जो है, अलग अलग कंट्रीज़, उनके बीच में कोऑपरेशन करवाना, आपस में सब कंट्रीज़ की कोऑपरेशन करवाना। उसके बाद लोगों का सोशल इकोनॉमिक कंडीशन को ठीक करना, जैसे अगर कहीं पे गरीबी है, कुछ है, तो उसको ठीक करना। अगर कोई गरीब कंट्री है तो उसको खाना पहुंचाना, उसको पैसे की ज़रूरत है तो उसको पैसा पहुंचाना, ये सारी चीज़ें ये करते हैं। एंड ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करते हैं। ह्यूमन राइट्स क्या होते हैं? ह्यूमन राइट का मतलब होता है कि जब आप बेसिक राइट जो आपके होते हैं as an individual as an individual जो बेसिक राइट्स आपके हैं, जन्म से आपके पास जो बेसिक राइट्स हैं, उनको हम ह्यूमन राइट बोलते हैं। जैसे कि कोई आपको मार नहीं सकता है ना, तो ये आपका बेसिक राइट है, ये ह्यूमन राइट है कि अगर आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो आपको कोई मार थोड़ी सकता है, तो ये बेसिक चीज़ है, ये ह्यूमन राइट है। तो ऐसे हम, ऐसे कोई किसी को मार नहीं सकता। इसके अलावा जो यूनाइटेड नेशन के बारे में जानने की बात है वो ये है कि यूनाइटेड नेशन जो है वो कोई लॉ नहीं बनाता, एज सच कोई लॉ नहीं बनाता, ना ही कोई टैक्स इम्पोज करता है, किसी प्रकार का टैक्स वगैरह नहीं लगाता है, ठीक है। जो भी ऑर्गेनाइजेशन चाहती है कि हाँ ठीक है हम यूनाइटेड नेशन की जो शर्तें हैं हम उसको मान लेंगे, तो फिर वो यूनाइटेड नेशन का पार्ट बन सकते हैं, वो यूनाइटेड नेशन का पार्ट बन सकते हैं। तो इस ऑर्गेनाइजेशन का बेसिक काम क्या है? The organization strive to make the world safe for the present and future generation. इसे प्रेजेंट और फ्यूचर जनरेशन के लिए दुनिया जो है वो सेफ जगह बनकर रहे, इसलिए ये इसका काम है। Now the organ of United Nation, जो यूनाइटेड नेशन है उसमें उसके क्या क्या कौन से कौन से ऑर्गन है, तो बेसिकली उसके छः ऑर्गन्स हैं, ठीक है, छः ऑर्गन्स हैं, मतलब छः उसके ऑर्गन हैं जो मिलके काम करते हैं, जो यूनाइटेड नेशन को बनाते हैं। तो जो पहला ऑर्गन है, जो सबसे मेन ऑर्गन है, वो है जनरल असेंबली। सो जो जनरल असेंबली है that is kind of a parliament, वो एक तरह की पार्लियामेंट ही है, that is a kind of a parliament, ठीक है। Each member state has one vote in general assembly. जितने भी मेंबर्स होते हैं यूनाइटेड नेशन के वो सारे रिप्रेजेंटेड होते हैं जनरल असेंबली के अंदर। और ये जो जनरल असेंबली है ये मिलती है और डिस्कस करती है इश्यूज़ को, दुनिया की पीस और सिक्योरिटी के ऊपर कि क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, ये सब कुछ डिस्कस करती है। उसके बाद सिक्योरिटी काउंसिल, दूसरा जो ऑर्गन है वो है सिक्योरिटी काउंसिल। सिक्योरिटी काउंसिल नाम से ही पता चल रहा है कि ये क्या करती होगी, ये दुनिया भर की पीस एंड सिक्योरिटी को मेंटेन करने का काम करती है, दुनिया की पीस एंड सिक्योरिटी मेंटेन करने का काम करती है। इसमें पंद्रह मेंबर्स होते हैं, फिफ्टीन मेंबर्स, ठीक है। उन पंद्रह मेंबर्स में से पाँच परमानेंट मेंबर होते हैं और दस नॉन परमानेंट होते हैं। तो जो पांच परमानेंट मेंबर है उनको स्पेशल प्लेस मिला हुआ है कि इनको तो कोई रिप्लेस कर ही नहीं सकता, ठीक है, उनको कोई रिप्लेस नहीं कर सकता। और जो दस नॉन परमानेंट मेंबर है वो तो रिप्लेस होते ही रहते हैं, वो तो रिप्लेस होते ही रहते हैं, उनको दो साल के बाद रिप्लेस होना ही पड़ता है, ठीक है। तो ये पांच मेंबर कौन से हैं, पांच परमानेंट मेंबर कौन से हैं? China, France, Russia, United Kingdom and United States of America. ये पांच ये वाले स्टेट्स हैं, ठीक है। इसके बाद economic and social council. So United Nation has created a network of agency to help the poor, the sick and the illiterate. So these agency look after these people.
They look after on on the issues such as human right, equality of women, regulation of trade, etc. The work of these agencies coordinated by Economic and Social Council. मतलब क्या काम है इकोनॉमिक सोशल काउंसिल का? इकोनॉमिक सोशल का काउंसिल का काम ये है कि वो जो दुनिया भर में गरीबी, अनपढ़ लोग हैं या जो भी सिख है, जो भी मतलब नीड में है economic socially, economically and socially, उनको हेल्प करना, उनको बेसिकली हेल्प करना, ये इनका काम है, ठीक है। तो आज की वीडियो के लिए हम यहीं पे वाइंड अप करेंगे, ठीक है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी आपको दिए थे करने के लिए, आई होप आपने कर लिया होगा। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम अपनी पूरी वीडियो पूरा इसको वाइंड अप कर देंगे, ठीक है। Thank you so much.